नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसे मान लीजिए आपका कोई amplifier है, उसमें जो कार्ड होता है bluetooth card, वो ख़राब हो गया। अब मार्केट में आप लेने गए, आप सिंगल पीस लेना चाहते हैं, सिंगल पीस लेंगे और वहाँ जो bluetooth card आता है, अगर आप वैसे बिना चेक किए आप लाते हैं तो भाई अगर ख़राब निकलता है तो दुकानदार वापस नहीं करेगा, क्योंकि वो बिना गारंटी के उसको मिलता है। तो उसको गारंटी नहीं मिलेगा तो आपको भी गारंटी नहीं देगा। हाँ, आप एक चीज़ कर सकते हैं कि उसके दुकान पे चेक कर सकते हैं, उतना वो बोल देगा कि आप चेक कर लीजिए। अब ऐसे में दोस्तों दुकानदार आपको अनुमति दे देगा, लेकिन बोलेगा भाई अपना जुगाड़ हो तो चेक कर लीजिए। तो भाई आप वहाँ amplifier तो अपना उठा के ले नहीं जाएंगे चेक करने के लिए। तो आज मैं बताऊंगा कि आप कैसे आप वहाँ कार्ड खरीदते समय अगर आपको अनुमति वो दुकानदार दे देता है तो कैसे आप वहीं पे चेक कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ कार्ड खरीदते समय आपको क्या-क्या मिलता है मैं पहले दिखा दूँ। ये आपको इस तरह से कार्ड मिलेगा और एक इसमें रिमोट मिलता है और यहाँ पे दो वायर मिलते हैं, ठीक है। इतना सामान इसमें मिलता है। अब अगर दुकानदार आपको अनुमति दे देता है तो आप घर से कुछ मत करिए, एक चीज़ आप लेते जाइए। इस तरह से एक फाइव सी बैटरी अगर आपके पास है तो आप फाइव सी बैटरी लेते जाइए, ठीक है। अब क्यों? क्योंकि और कुछ आपको खोजने की ज़रूरत नहीं है, इसको पॉकेट में रखे रहिए, चार्ज रहनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप ये जो वायर मिलता है, इस वायर को यहाँ पे कनेक्ट कर लीजिए। किस में कनेक्ट करना है? जो यहाँ रेड वाला सॉकेट है इसमें आपको यहाँ पे इसे कनेक्ट कर देना है, ठीक। कनेक्ट कर देने के बाद अब यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है। तो जो यहाँ जीएनडी लिखा है यानी ग्राउंड, ये ग्राउंड हो गया यानी निगेटिव हो गया माइनस, और यहाँ पाँच वोल्ट लिखा हुआ है ये प्लस हो गया। तो ऐसे आप पकड़िए और पाँच वोल्ट वाला वायर आप अलग कर लीजिए। ये पाँच वोल्ट वायर हो गया तो ये हमारा ग्राउंड हो गया। अभी आप बैटरी यहाँ इस तरह से लीजिए और बैटरी पे आप प्लस वाले पे यहाँ अपना प्लस वायर लगा दीजिए, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से, और माइनस पे माइनस। थोड़ा कार्ड भी आपको दिखना चाहिए कि ऑन हो रहा है या नहीं ऑन हो रहा है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पे ये थोड़ा सा यहाँ लगाने में दिक्कत होगा क्योंकि आपको दिखाना भी है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे सही से लग नहीं रहा है, एक मिनट। तो देखिए यहाँ पे जैसे ही हमारा सही से कनेक्ट हुआ, यहाँ पे हमारा जो bluetooth card है वो ऑन हो गया। तो इतना से आप चेक कर सकते हैं कि आपका bluetooth card जो है वो बिल्कुल ओके ऑन पोजीशन में है। तो ऐसे आप चेक कर लेते हैं तो आपका समझ लीजिए कि ये आप घाटे से मतलब फ़ायदे में रहेंगे, क्योंकि अगर ख़राब निकलता है तो दुकानदार आपका वापस फिर बाद में नहीं करेगा। अब एक चीज़ यहाँ इसका आउटपुट भी चेक करने का वो है, लेकिन आप आउटपुट वहाँ चेक नहीं कर पाएंगे, लेकिन मैं तरीका थोड़ा सा बता देता हूँ कि आउटपुट कैसे आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैं इस वाले क्लिप को निकाल देता हूँ।
ये देखिए निकाल दिया। अब मैं दूसरा एक बैटरी ले लेता हूँ। ये दुकानदार के यहाँ आप नहीं कर पाएंगे, बस ये मैं आपको एक तरीका बताता हूँ आउटपुट चेक करने का। यहाँ जैसे इसको कनेक्ट कर दिया मैंने बैटरी को, ठीक। इसके बाद यहाँ पे ये आउटपुट वायर है जो हमारा एम्पलीफायर बोर्ड में लगता है, ठीक, बोर्ड में। अब यहाँ पे जो तीन वायर देखिए, ये तो हमारा एंटीना हो जाता है, और ये तीन वायर जो हैं इसमें आपका बीच वाला निगेटिव होता है, ये दोनों हमारा आउटपुट ऑडियो आउटपुट होते हैं, ठीक। तो यहाँ मल्टीमीटर ले लेंगे और मल्टीमीटर को हम रख लेंगे यहाँ 200 मिली वोल्ट में, ठीक है। यहाँ 200 मिली वोल्ट में रखेंगे और यहाँ अपना एफएम पे लगा देंगे। जैसे यहाँ पे हम देख रहे हैं एट पॉइंट सतासी दशमलव पाँच इस तरह से लिख रहा है, ठीक है। एफएम पे लगा लेंगे और बीच वाले वायर को हम लगा देंगे अपने मल्टीमीटर के ग्राउंड पे, ब्लैक वाले वायर पे। और यहाँ पे जब हम इनके दोनों तारों पे लगाएंगे तो यहाँ वोल्टेज हमारा अप डाउन होना चाहिए इस तरह से। देखिए यहाँ स्थिर वोल्टेज नहीं होना चाहिए, आप देख सकते हैं दो हो रहा है, पाँच हो, चौदह, छः, तेरह, इस तरह से हमारा वोल्टेज यहाँ पे परिवर्तित होना चाहिए। अगर परिवर्तित हो रहा है तो इसका मतलब है हमारा इससे आउटपुट ऑडियो का जा रहा है, यानी इसका ऑडियो भी हमारा ओके है। तो दोस्तों इस तरह से अपने bluetooth card को आप चेक कर सकते हैं बिना अपने एम्पलीफायर से जोड़े। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।